कांग्रेस के बागी विधायकों को लेकर भाजपा की रणनीति और मंडी संसदीय क्षेत्र से चुनाव लड़ने की अटकलों पर आज पूर्व मुख्यमंत्री और नेता प्रतिपक्ष जयराम ठाकुर ने स्पष्ट किया है कि कांग्रेस के बागी विधायकों को भाजपा में शामिल करने की संभावनाएँ बनी हुई हैं, लेकिन इस पर आखिरी फैसला भाजपा शीर्ष नेतृत्व ही लेगा। कांग्रेस के बागी विधायकों के भाजपा में शामिल होने की अटकलों के बीच जयराम ठाकुर ने स्पष्ट किया कि ऐसी संभावनाएँ बन रही हैं, आखिरी फैसला पार्टी नेतृत्व को ही करना है। उन्होंने कहा कि इन विधायकों ने भाजपा के प्रत्याशी को संसद तक पहुँचाने के लिए बलिदान दिया है, इसी को मद्देनजर रखते हुए आगे की प्रक्रिया उनके लिए सम्मानजनक बनाई जाएगी, जबकि कांग्रेस में उन्हें जलील किया गया है। जयराम ठाकुर ने यह भी स्पष्ट किया कि किसी भी प्रकार की स्थिति में भाजपा के कार्यकर्ता पार्टी हित का ध्यान रखेंगे और ऐसे में नाराजगी की कोई बात नहीं है।
उन सभी विधायकों ने बहुत बड़ा कदम उठाया है और अपनी विधानसभा की सदस्यता खोई है और भारतीय जनता पार्टी के राज्यसभा में सांसद बनाने में, जीत दिलाने में उनका बहुत बड़ा योगदान है। उस योगदान को स्मरण करते हुए उस दिशा में चीजें आगे बढ़ रही हैं और पार्टी का नेतृत्व तो अंतिम फैसला इस पर देगा। देखो, हमारा कैडर नाराज नहीं होता है, कोई आता है हम अभिनंदन करते हैं और स्वागत करते हैं, उनको सम्मान भी देते हैं। इस प्रकार से कांग्रेस पार्टी ने जिस को किया, इस बात को हम सुनिश्चित करेंगे कि उनका सम्मानजनक तरीके से सारी चीजें आगे बढ़े।
मंडी सीट से चुनाव लड़ने के एक सवाल के जवाब में जयराम ठाकुर ने कहा कि पार्टी में उनके सिवा और भी सक्षम नेता है और वे अभी पार्टी द्वारा दी गई जिम्मेदारियों को निभा रहे हैं। जयराम ठाकुर ने कहा कि जिस तरह के राजनीतिक समीकरण इस समय हिमाचल में चल रहे हैं, ऐसे में भाजपा और कांग्रेस दोनों ही पार्टियाँ अपने वर्तमान विधायकों को लोकसभा चुनाव लड़वाने की स्थिति में नजर नहीं आ रही है।
मुझे लगता कि आवश्यकता नहीं है, हम एक जगह हैं, काम कर रहे हैं, जो असाइनमेंट दिया है उसको हम कर रहे हैं। और वैसे भी मुझे लगता है कि ऐसे हालात में जो वर्तमान में हालात बने हैं, ना कांग्रेस पार्टी और ना ही भारतीय जनता पार्टी किसी सिटिंग एमएलए को लोकसभा लड़ाने की बात सोच सकती है। कांग्रेस में भी पहले नाम कुछ और तय किए थे उन्हें, लेकिन अब मालूम पड़ा है कि सारे विधायकों को उन्होंने छुट्टी दे दी है कि आपको चुनाव नहीं लड़ाया जा सकता है।